नमस्कार, Khabar 24 express देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अनुष्का। यूपी में कानून व्यवस्था कैसी है ये बताने की जरूरत ही नहीं है। यहाँ रामराज इस हाल में है कि बस पूछिए मत। यहाँ हर कोई सुरक्षित है, चारों ओर खुशहाली है। बेटियां तो इतनी सुरक्षित हैं कि क्या कहना। योगी राज जो है, योगी आदित्यनाथ के राज में बेटियां इतनी सुरक्षित हो गई हैं कि जब गायब होती हैं तो ऐसे गायब हो रही हैं कि मिल ही नहीं रही हैं। जी हाँ, यही हाल है योगी जी के यूपी का। यूपी की बेटियां कह रही हैं कि अगले जन्म मोहे बिटिया ना कीजो। दरअसल यूपी के Bahraich में बीते दो सप्ताह में जिले के विभिन्न इलाकों से चौदह किशोरियां और तीन युवतियां लापता हो चुकी हैं। घर वालों ने थाने पहुंचकर इसकी सूचना भी दी। शिकायत के आधार पर पुलिस ने गुमशुदगी का केस दर्ज किया। बेटियों की तलाश की जा रही है। Bahraich में बेटियों का गुम होना एक पहेली सा बन गया है। हरदी थाने के एक गांव निवासी महिला ने बताया, बीते 9 नवंबर को उनकी 12 वर्षीय बेटी व बहन की 13 वर्षीय बेटी खेत पर उड़द काटने गई थी, तभी से घर वापस नहीं लौटी। इसी क्षेत्र में निवासी एक अन्य युवक ने 9 नवंबर को अपनी 15 वर्षीय बेटी को विनय गौतम मटेरा निवासी युवक ने 4 नवंबर को 15 वर्षीय बेटी के अहमद रजा पर ले जाने, रानीपुर निवासी युवक ने 12 नवंबर को 16 वर्षीय बेटी के घर से घास काटकर लौटकर वापस न आने की जानकारी दी। दरगाह शरीफ थाने के एक गाँव निवासी युवक ने बताया, चार नवंबर को चौदह वर्षीय बेटी कोचिंग पढ़ने गई। जरवल रोड थाना निवासी एक युवक ने बताया, अखिलेश कुमार रामानंद व उनकी पत्नी पांच नवंबर की रात उनकी 19 वर्षीय बेटी को अपने साथ ले गए। केसरगंज कोतवाली निवासी युवक ने बताया, 27 अक्टूबर को उनकी 16 वर्षीय बेटी बाजार गई थी, अपने साथ तीन जोड़ी पायल छियालीस हजार नकदी ले गई। इसी तरह मटेरा निवासी युवक के अनुसार उनकी सत्रह वर्षीय बेटी घर में कहासुनी होने के चलते चार नवंबर को घर से चली गई। मोतीपुर निवासी चंदा ने बताया, दो नवंबर को उनकी 21 वर्षीय बेटी घर से गायब हो गई। मूर्तिहा कोतवाली के गांव निवासी युवक के मुताबिक 5 नवंबर को उनकी 16 वर्षीय बेटी को बाबू ले गया। वहीं क्षेत्र निवासी महिला ने बोझिया गांव निवासी रोहित महेश रामकुमार पर 3 नवंबर को उनकी 15 वर्षीय बेटी को ले जाने का आरोप लगाया। विश्वेश्वरगंज निवासी महिला ने गोंडा भटपुरवा गोकरनाथ निवासी मोनू पर उनकी 18 वर्षीय बेटी को ले जाने का आरोप लगाया। नानपारा कोतवाली निवासी महिला ने 6 नवंबर को 8 वर्षीय बेटी के गायब होने की जानकारी दी। पयागपुर निवासी युवक ने गांव निवासी सूरज पर 9 नवंबर को अपनी 16 वर्षीय बेटी को ले जाने का आरोप लगाया। इसी तरह फखरपुर निवासी युवक ने 8 नवंबर को 16 वर्षीय बेटी के गायब होने की जानकारी दी। यह खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। साथ ही इसी तरह की खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल Khabar 24 express को अभी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।